दोस्तों यूं तो हमें टीवी इंडस्ट्री में एक से बढ़कर एक सीरियल देखने को मिले हैं पर शायद हूं सीरियल में से किसी ने साल 2011 में आए पॉपलर शो अफसर बेचा कर एक और तोड़ा हो और भला तोड़े भी कैसे यही तो वो सीरियल था जिसमें कृष्णा ने अपने सपने को साकार करने के लिए काफी संघर्ष किया और उसी संघर्ष की घड़ी में इनका मा सरस्वती ने काफी सहीयों किया और एक अच्छी मा बनकर सभी के दिल में उतर गए लेकिन दोस्तों सीरियल अफसर बिठ्या में कृष्णा की मा स्वती का जबदस्त करदार अगर आप इन सबी बातों से रूबरू होना चाहते हैं तो बस वीडियो के एंट तक बने रहें साथ इस खूबसूरत अक्ट्रोस के लिए लाइक करना ना भूलें अपसर बिट्या शो में कृष्णा की मां सरस्वती का करदार ने भाने वालिया दाकारा का नाम है मीरा मीर जिनका जन मुंबई में हुआ इसले इनकी सारी पढ़ाई यहीं से हुई अगर बात कर इनकी अक्टिंग करेड की तो बता दे इनोंने करेड की शुरुआत की साल 2010 में आई फिल्म आई एम कलाम से जिसमें इनोंने कलाम की मां मीरा का करदार निभाया जिसे दर्शकों द्वारा काफी जारा पसंद किया गया इसलिए तो इस फिल्म के बाद इनने जी टीवी के पॉपलर शो अफसर बिट्या में काम करने का मौका मिला जिसमें इनोंने क्रिश्णा की माहा सरस्वती के किरदार को बखू भी परदे पर उतारा आगे चलकर इनने कभी पीछों मुड़कर देखनी की जरूरत नहीं पड इस दमदार अक्टरोस के पती और बच्चों के बारे में तो आपको जानकर हैरानी होगी कि इनोंने अभी तक किसी के साथ घर नहीं बसाया है लेकिन इनका एक शक्स के साथ जरूर नाम जोड़ा गया बता दे वो कोई और नहीं बलकि टीवी इंडस्री के दमदार आक्टर रौकी वर्मा है बता दे रौकी वर्मा वहीं है जोने आप सभी इनके ऑपोजिट सर्विस वाली बहु सीरियल में देख चुके होंगे जहां इसी शो में काम करने के दोरान दोनों एक दूसरे को डेट कर रहे हैं और दोनों को एक साथ स्पोर्ट किया गया है अलाकि जब बनक अबिनेटरी मीना मीर को हुई तो उन्होंने इंसा भी बातों को रूमर बताया और मीडिया पर गुसा जाहिर करते हुए अपनी चुम कर भडास निकाली जसे सब को अंदाजा हो गया कि ये सिर्फ और सर्फ अफवा है तो दोस्तों आपको मीना मीर का भी ने सीरियल अ अफसर बिचा में ज़ादा पसंद आया था या फिर सर्विस वाली बहु में आप हमें अपनी राए कॉमिन बॉक्स में कॉमिन करके जरूर बताएं साथ ही टीवी जगत से जुड़ी ऐसी मसालेदार खबरों को जाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले झाले ठाएं